बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं Ismail Batliwala आज जो बात पेश कर रहा हूँ वो है बेटियों से भी नाम और नस्ल चलता है। बेटा और बेटी दोनों कुदरत की देन है। अगर बेटा घर का वारिस है तो बेटी घर की रौनक है। अगर बेटा घर का रखवाला है तो बेटी परिवार के प्रेम की रखवाली है। उस घर का होगा तब कल्याण जब बेटा बेटी का होगा बराबर सम्मान। भाइयों और बहनों, अक्सर परिवारों को देखा है जिनका बेटों के लिए बड़े बड़े सपने होते हैं कि एक बेटा हो जाए, चाहे वो जैसा भी हो। लोगों को इस गम में रोते देखा है कि उनके बेटा नहीं है, लेकिन इस बात की खुशी मनाते हुए बहुत कम लोगों को देखा है कि उनके घर में बेटी पैदा हुई है। बेटों से प्यार करना गुनाह नहीं है, मगर बेटियों से नफरत करना, उनकी जान लेना यकीनन बहुत बड़ा गुनाह है। हमारे देश में बेटी बचाओ की एक मुहिम शुरू है। जहाँ तक मैंने लोगों को देखा है और समझा है, बेटियों से नफरत करने में कोई कमी नहीं हुई है और उसके कई कारण हैं। और सबसे बड़ा कारण है दहेज प्रथा है। मगर जिस दिन भारत से दहेज प्रथा खत्म हो जाएगी, लोग अपनी बेटियों को बोझ समझना बंद कर देंगे। दहेज की प्रथा ने बेटियों को बोझ बना दिया है, मगर दहेज के पीछे सबसे ज़्यादा बड़ी जिम्मेदार घर की औरतें ही हैं। घर की औरतों को ही दहेज की ज़्यादा ख्वाहिश होती है और वही अपने सर्कल में बड़ाई बयान करती फिरती हैं कि हमारे बेटे को ये मिला, हमारे बेटे को वो मिला। यही औरतें दहेज लेकर आई होती हैं तो उनको बर्दाश्त नहीं होता है कि उनकी बहू बिना दहेज के आए, मतलब वो अपना बदला अपनी बहू से लेना चाहती है।
जो बेटियों वाले थे वो दुनिया में बहुत कामयाब थे और आज भी हैं। दुनिया जिनके ऊपर फ़ख्र करती है, ऐसे लोगों से सबक ना लेना ये दूसरा बड़ा कारण है। ऐसे महान लोगों में हज़रत मोहम्मद साहब का नाम है, जिनको बहुत कम लोग जानते होंगे कि मोहम्मद साहब की औलादों में सिर्फ बेटियां ही जिंदा रही थी। मोहम्मद साहब के 3 बेटों का सबूत मिलता है, अल-कासिम, अब्दुल्ला, इब्राहीम, मगर ये लोग जिंदा नहीं रहे। मोहम्मद साहब के 4 बेटियों का सबूत मिलता है, जैनब, रुकैया, उम्मे कुलसुम, फातिमा, ये चारों जिंदा रहीं। मोहम्मद साहब बेटियों वाले थे और बहुत महान बेटियों के पिता थे। 1500 साल बीतने के बाद भी आज तक लोग उनकी बेटियों के नाम पर अपनी बेटियों का नाम रखना पसंद करते हैं। 4 बेटियां सबसे प्यारे पिता, सबसे मोहब्बत करने वाले पिता, सबसे अच्छा सलूक करने वाले पिता, ऐसी ही खूबियां तो एक बाप में होनी चाहिए। आज जब भी बेटियों की मिसाल दी जाती है तो मोहम्मद साहब की बेटियों का नाम पहले आता है, जो अपने पिता की बहुत लाडली थी। भाइयों और बहनों, बेटियों और बेटों, हजरत मोहम्मद साहब के समय अरब दुनिया में ठगी, बेईमानी, बदमाशी, लूट, डकैती का जमाना था और अंधश्रद्धा और अंधविश्वास का अंधकार छाया हुआ था और बेटियों को जन्म के बाद मार दिया जाता था और उनको जिंदा दफन कर दिया जाता था। मोहम्मद साहब साफ साफ और खुले आम बेटियों की हत्या प्रथा को और उस जुल्म को गुनाह सगीरा मानते थे और बेटियों की हत्या को अधर्म मानते थे। मोहम्मद साहब और उनके चंद साथियों ने बेटियों के साथ होने वाली इन सभी बुराइयों और अत्याचारों के ख़िलाफ़ कामयाब तहरीक चलाई। उसमें उनको बहुत दुख उठाना पड़ा और बहुत कुछ बर्बाद करना पड़ा, मगर उनकी तहरीक कामयाब हुई और बेटियों को उनका मुकाम मिला।
मोहम्मद साहब की बीवी हजरत खुदैजा, जो उस वक्त की बड़े स्तर की बिजनेस करने वाली महिला थी, और उन्होंने मोहम्मद साहब की तहरीक की कामयाबी के लिए अपना माल व दौलत को कुर्बान कर दिया था और मिशन को कामयाब किया। अरबों में बेटियों का कत्ल करने की प्रथा तो खत्म हो गई, मगर हमारे देश में आज तक चली आ रही है। नवरात्रि, दिवाली पर लक्ष्मी, वसंत पंचमी पर सरस्वती पूजा करने वाला हमारा देश बेटियों से प्यार करना अभी तक सीख नहीं पाया है। मेरे कहने का मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि भारत में सभी लोग बेटियों से नफरत करते हैं या सभी लोग बेटियों को कत्ल करना चाहते हैं। मैं कहना चाहता हूँ कि अगर एक बेटी का कत्ल भी हो रहा है तो ये गुनाह माफ़ी के लायक नहीं है, इस पर सख्ती होनी चाहिए और अगर ज़रूरत हो तो ऐसे लोगों के लिए सजाए मौत का कानून बनाना चाहिए। कोख में बेटियों का कत्ल करने वाले और उन्हें बेसहारा छोड़ने वाले लोग मोहम्मद साहब की ज़िंदगी को एक बार ज़रूर पढ़ें। अगर उन्होंने सच्चाई व ईमानदारी से पढ़ा तो मुझे पूरा यकीन है कि वो अपनी बेटियों से प्यार करना सीख जाएंगे। भाइयों और बहनों, बेटियों और बेटों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी वीडियो आप लोग को मिलती रहे और वीडियो को लाइक करें, शेयर करने की मेहरबानी करें। अल्लाह हाफिज़, जय हिंद।